Hello everyone, welcome to YASHODA ACADEMY. Dear students, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कई बार बोर्ड एग्जाम में आ चुके हैं और उनके ज़्यादातर बोर्ड एग्जाम में आने के चांसेस होते हैं। तो देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित प्रश्नों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। तो इस टाइप के क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आते हैं। देखिए 2018 में आ चुका है। अब देखिए आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। तो देखिए इन सभी को आपको रीड करना है और देखना है कौन सा इसमें से राइट आंसर है। देखिए इसी तरह ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, ये भी उसी टाइप से है, तो इनमें से भी जो राइट आंसर है वो आपको देखना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, ये भी सेम उसी तरह है, इसी तरह ट्वेंटी वन क्वेश्चन है। अब इधर आ जाइए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, ये भी इसी टाइप से है, तो इसमें से जो राइट आंसर है वो आपको देखना है। ये भी बोर्ड में 2008 में आ चुका है और ये 29 क्वेश्चन ये बोर्ड में 2008 में भी आया है, 2015 में भी आया है और 2019 में भी ये आ चुका है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 35 है, निम्नलिखित कथनों में से कोई दो कथन सत्य हैं उन्हें पहचान कर लिखिए। तो इसमें दो आंसर राइट हैं, इनमें से जो दो हैं उन पर राइट टिक करना है आपको एग्जाम में। तो ये जो मैं आपको बता रही हूँ मॉडल पेपर से बता रही हूँ, I hope सभी बच्चों के पास मॉडल पेपर होगा। अगर नहीं भी है तो स्क्रीन पे ये क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहे हैं, आप इन्हें आराम से रीड कर सकते हैं। अब देखिए इसी तरह ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, निम्नलिखित कथनों में से एक गलत कथन है उसे पहचान कर लिखिए। इनमें से जो रॉन्ग है वो आपको पहचान के उस पर राइट टिक करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, निम्नलिखित में से कोई दो कथन सत्य हैं उन्हें पहचान कर लिखिए। इनमें से जो दो राइट आंसर हैं उन पर राइट टिक करना है आपको। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है, निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे छांट कर लिखिए। देखिए इनमें से भी जो राइट आंसर है वो आपको सेलेक्ट करना है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है, ये भी इसी टाइप का क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। तो ये भी आपको करना है और ये क्वेश्चन वन मार्क्स में आता है बोर्ड एग्जाम में। देखिए अब तक तो थे हमारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, अब है हमारे very short answer type question या अति लघु क्वेश्चन भी उन्हें हम बोल सकते हैं। इसमें है शुक्ल युग के दो समालोचना एवं इतिहासकारों के नाम लिखिए।
समालोचना और इतिहास लेखन में विराट योगदान देने वाले लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। तो ये क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। देखिए 2008 में भी आया है। अब देखिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है, शुक्ल युग के दो प्रमुख गद्य लेखकों या गद्यकारों या साहित्यकार भी कह सकते हैं के नाम लिखिए। ये क्वेश्चन इस टाइप से भी आ सकता है, शुक्ल युग के दो प्रमुख लेखकों अथवा निबंधकारों के नाम लिखिए या फिर किसी एक निबंधकार लेखक का नाम लिखिए। तो ये क्वेश्चन थ्री टाइप से आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है, इनमें से कोई सा भी क्वेश्चन आ सकता है। देखिए 2010 में भी आया है, 2009 में भी आया है और 2015 में भी आया है और 17 में भी आया है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 11 है, शुक्ल युग के दो या एक प्रसिद्ध कहानी लेखकों के नाम लिखिए अथवा शुक्ल युग के दो प्रमुख कहानीकारकों एवं उनमें से प्रत्येक की एक एक रचना का नाम उल्लेख कीजिए अथवा हिंदी के दो प्रसिद्ध कहानी लेखकों के नाम लिखिए अथवा किसी एक प्रसिद्ध कहानी लेखक का नाम लिखिए। प्रायश्चित के लेखक का नाम उल्लेख कीजिए। मुंशी प्रेमचंद्र की एक प्रसिद्ध कहानी का नाम लिखिए। तो ये क्वेश्चन आपको कई टाइप से एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है। ये आपका 2017 में भी आया है, 2011 में भी आया है, 15 में और 2007 में भी आया है, 2009 और 13 में भी आया है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, शुक्ल युग के दो प्रमुख उपन्यासकारों के नाम लिखिए। ये 2007 में आया है। ये कुछ इस टाइप से भी आ सकता है, किसी एक प्रसिद्ध उपन्यासकार का नाम लिखिए। नेक्स्ट, हिंदी के दो प्रसिद्ध उपन्यासकारों के नाम लिखिए। नेक्स्ट, उपन्यास विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए। ये कई टाइप से आपको देखने के लिए मिल सकता है। ये 2007, 2014, 18, 19 और 20 में भी आया है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जयशंकर प्रसाद के नाटकों का नाम लिखिए या फिर ऐसे आ सकता है जयशंकर प्रसाद के किन्हीं एक या दो नाटकों के नाम लिखिए या फिर अजात शत्रु किस विधा की रचना है। ये थ्री टाइप से क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल सकता है। ये 2009, 12, 14 और 19 में आया है। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखिए, किसी एक एकांकी लेखक का नाम लिखिए, एकांकी विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए या फिर डॉक्टर रामकुमार वर्मा के प्रसिद्ध एकांकी का नाम लिखिए या फिर ऐसे भी आ सकता है डॉक्टर रामकुमार वर्मा की एक रचना का नाम लिखिए, किसी एक प्रमुख एकांकीकार का नाम लिखिए, दीपदान एकांकी के लेखक का नाम लिखिए। देखिए क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बोर्ड एग्जाम में कई बार आ चुका है, आप देख सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, ये आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, दीपदान एकांकी ये चैप्टर है जो रामकुमार वर्मा ने लिखा है।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेखाचित्र अथवा संस्मरण में से किसी एक विधा के एक प्रसिद्ध लेखक और उसकी कृति का नाम उल्लेख कीजिए। या फिर ये ऐसे भी आ सकता है, रेखाचित्र साहित्य के किसी एक लेखक का नाम लिखिए, या ऐसे भी आ सकता है, माटी की मूर्तें किस विधा की रचना है, किसी एक संस्मरण लेखक का नाम लिखिए। तो ये कई टाइप से आपको देखने के लिए मिल सकता है। देखिए ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार बोर्ड में आ चुका है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी के प्रमुख आत्मकथा लेखकों के नाम लिखिए, या फिर हिंदी के किन्हीं दो या एक प्रमुख आत्मकथा लेखकों का नाम लिखिए। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, तो इसको भी आप अच्छे से रीड कर लें। अब देखिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, यात्रा साहित्य और रिपोर्ताज विधाओं के एक एक लेखक का नाम उल्लेख कीजिए। किसी एक यात्रा वृत्तांत, इसे यात्रा वृत्त भी कहते हैं, लेखक का नाम लिखिए। किसी एक रिपोर्ताज लेखक का नाम लिखिए। रिपोर्ताज विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए। तो ये कई टाइप से आपको देखने के लिए मिल सकता है। तो यात्रा साहित्य राहुल सांकृत्यायन और रिपोर्ताज कन्हैयालाल मिश्र भास्कर प्रभाकर। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कृतियां किस विधा से संबंधित हैं। देखिए आपको कीर्ति दी जा सकती है और उनकी विधा पूछी जा सकती है, जैसे कि आवारा मसीहा और लहरों के राजहंस। तो देखिए आवारा मसीहा जीवनी है और लहरों के राजहंस ये नाटक है। अब देखिए नेक्स्ट, हिंदी गद्य के विभिन्न विधाओं का उल्लेख करते हुए प्रत्येक विधा से संबंधित लेखक तथा उनकी एक एक रचना का नाम भी लिखिए। आपको ऐसा क्वेश्चन भी देखने के लिए मिल सकता है। या फिर रेखाचित्र साहित्य के किस किन्हीं दो लेखकों के नाम लिखिए, या भेंटवार्ता विधा के किसी एक लेखक का नाम लिखिए। निम्नलिखित गद्य विधाओं में से किसी एक गद्य विधा के प्रसिद्ध लेखक का नाम लिखिए। तो देखिए इसके लिए एक चार्ट बना दिया गया है, इस चार्ट से आपको ये सभी याद करनी है। देखिए इसमें इधर विधा के नाम दिए हैं, इधर लेखक के नाम और इधर उनसे संबंधित रचनाएं हैं। देखिए जैसे कि रेखा चित्र की अगर मैं बात करूं तो रामवृक्ष बेनीपुरी ने और महादेवी वर्मा ने रेखा चित्र लिखे हैं। तो इनके रेखा चित्र रामवृक्ष बेनीपुर का, बेनीपुरी का तो है माटी की मूर्तें और महादेवी वर्मा का है अतीत के चलचित्र। इसी टाइप से देखिए आत्मकथा है, संस्मरण है, जीवनी है, निबंध है, रेडियो नाटक है और इधर डायरी, नाटक, एकांकी, उपन्यास, यात्रा साहित्य, तो सारी विधाएं लिखी हुई हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गेहूं और गुलाब निबंध के लेखक का नाम लिखिए। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में देखने के लिए मिलता है। तो इसके जो लेखक हैं वो हैं रामवृक्ष बेनीपुरी। नेक्स्ट है मृग नैनी के लेखक का नाम लिखिए, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है शुक्ल युग की एक या दो पत्रिकाओं के नाम लिखिए। अब जैसे शुक्ल युग की पत्रिका हंस है, तो कभी-कभी ऐसा भी आ सकता है कि हंस पत्रिका कौन से युग की है या किसके द्वारा लिखी गई है, ऐसा भी क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल सकता है।
अब देखिए, अज्ञेय की किसी एक रचना का नाम लिखिए। नेक्स्ट, शेखर एक जीवनी के लेखक का नाम लिखिए। शेखर एक जीवनी किस विधा की रचना है? तो ये आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है। अब देखिए, यहीं से आप पता लगा सकते हैं कि ये अज्ञेय की ही रचना है और कभी-कभी अज्ञेय का पूरा नाम भी लिखने के लिए आ सकता है। नेक्स्ट है, उभयशंकर भट्ट किस विधा के प्रमुख लेखक हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरी तिब्बत यात्रा कृति के लेखक कौन है? और नेक्स्ट, त्रिवेणी किस विधा की रचना है? आगे देखिए, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है। ठलुआ क्लब के लेखक का नाम लिखिए। रेशमी टाई किस विधा पर आधारित रचना है? नेक्स्ट है, अथाह सागर, ये विज्ञान विधा है और इसके लेखक हैं जयप्रकाश भारती। अनंत आकाश, इसकी विधा विज्ञान है और इसके लेखक हैं जयप्रकाश भारती। बोर्ड एग्जाम में कई बार देखने को मिले हैं। इसी तरह देखिए, अजात शत्रु, अतीत के चलचित्र, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं जो मैं आपको बता रही हूँ। अनामदास का पौधा, सॉरी पोथा, इनकी विधा भी पूछी जा सकती है और इनके राइटर का नेम भी आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, अर्धनारीश्वर, अशोक के फूल, आत्मकथा, आषाढ़ का एक दिन, उजली आग, एक घूंट और कलम का सिपाही। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो हमें एग्जाम में देखने के लिए मिलती हैं। आगे है नरसे नारायण, तीर्थ सलील, ठलुआ क्लब, जन्मेजय का नागयज्ञ और चिंतामणि, चंद्रगुप्त और गिरती दीवारें। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो हमें एग्जाम में देखने को लिए मिल सकते हैं। नेक्स्ट है बाणभट्ट की आत्मकथा, बिखरे पन्ने और मकरंद बिंदु। नेक्स्ट है मेरी असफलताएं, रश्मि मासा, रेती के फूल, शिक्षा और संस्कृति, सेवा सदन, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हिमालय की पुकार, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए आगे प्रमुख पत्रिकाएं और उनके संपादक। सरस्वती पत्रिका के संपादक का नाम लिखिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सरस्वती पत्रिका किस युग में प्रकाशित हुई या हंस के संपादक का नाम लिखिए। अभी मैंने पीछे आपको बताया था कि ऐसा आ सकता है, हंस पत्रिका के बारे में कुछ भी पूछा जा सकता है, तो ये मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा लिखी गई है।
अब देखिए यहाँ तक आपका क्लियर हुआ। अब हम खंड काव्य की, सॉरी, काव्यांजलि की बात करेंगे, जिसको हम हिंदी पद भी बोल सकते हैं, हिंदी पद के विकास का संक्षिप्त परिचय। अब देखिए इसमें हम अति लघु उत्तरीय प्रश्न देखेंगे। हिंदी के पद प्रकारों में से किन्हीं दो के नाम लिखिए। तो यहाँ पे हमें एक तो महाकाव्य है और एक खंड काव्य है। नेक्स्ट है दो महाकाव्यों के नाम लिखिए। तो महाकाव्य एक तो श्री रामचरितमानस है और साकेत है। अब देखिए हम रीतिकाल की अगर बात करें तो रीतिकाल की प्रमुख विशेषताओं या इसको प्रवृत्तियों भी बोल सकते हैं, पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। ये इस टाइप से भी आ सकता है। रीतिकाल की किन्हीं दो चार प्रवृत्तियों या विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। ठीक है, तो ये कई बार बोर्ड एग्जाम में देखने को क्वेश्चन मिला है, तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है रीति मुक्त काव्य या काव्य धारा के किन्हीं दो कवियों के नाम उल्लेख कीजिए, या फिर ये ऐसे भी आ सकता है मुक्तक काव्य के दो कवियों के नाम लिखिए और इनकी एक एक रचना लिखिए, या फिर रीति मुक्त कवियों में से किसी एक कवि का नाम उल्लेख कीजिए। तो ये किसी भी टाइप को आपको को देखने के लिए मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छायावादी काव्य या कविता की किन्हीं दो प्रवृत्तियों या विशेषताओं को बताइए। छायावाद की विशेषता पर प्रकाश डालिए तथा दो प्रमुख छायावादी कवियों का नाम उल्लेख कीजिए। छायावाद युग की दो प्रवृत्तियां लिखिए, या फिर ऐसे भी आ सकता है निम्नलिखित साहित्यिक वादों में से किसी एक वाद की दो प्रमुख विशेषताएं लिखिए। अब देखिए ऐसे भी आ सकता है जैसे कि छायावाद, प्रगतिवाद या प्रयोगवाद, इनमें से किन्हीं दो की आपको विशेषताएं लिखनी है। छायावाद की दो प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। छायावाद काव्य धारा की दो प्रवृत्तियों के नाम लिखिए। ये क्वेश्चन आपको कई टाइप से एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रगतिवाद की प्रमुख विशेषताओं में से किन्हीं दो का उल्लेख कीजिए, या फिर प्रगतिवादी युग कविता या साहित्य की किन्हीं एक या दो प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। देखिए ये क्वेश्चन कितनी बार एग्जाम में आ चुका है, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप समझ सकते हैं। प्रगतिवादी कविता की दो प्रमुख प्रवृत्तियों का उल्लेख करते हुए दो प्रमुख कवियों का नाम उल्लेख कीजिए। प्रगतिवादी युग काव्य की विशेषताएं या प्रवृत्तियां लिखिए। तो क्लियर हुआ सभी को। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रगतिवादी युग के किन्हीं दो कवियों के नाम लिखिए और उनकी एक साहित्यिक रचना का उल्लेख भी कीजिए। नेक्स्ट है किसी एक प्रगतिवादी कवि का नाम लिखिए। नेक्स्ट किन्हीं दो चार प्रमुख प्रगतिवादी कवियों के नाम लिखिए, या फिर ये क्वेश्चन ऐसे भी आपके लिए आ सकता है प्रगतिवाद से संबंधित किसी एक प्रसिद्ध कवि और उसकी एक रचना का नाम लिखिए। तो ये कई टाइप से आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है। अब देखिए हम बात करें प्रयोगवादी काव्यधारा की, तो इसमें ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। प्रयोगवादी काव्यधारा या नई कविता की दो प्रवृत्तियों के नाम लिखिए।
या उनकी विशेषता बताइए। प्रयोगवादी कविता की किन्हीं दो प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। देखिए कितनी बार ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में आ चुका है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, नई कविता की किसी एक प्रवृत्ति का उल्लेख कीजिए। प्रयोगवादी काव्य धारा की किसी एक प्रवृत्ति का उल्लेख कीजिए। नेक्स्ट आइए अब प्रमुख प्रयोगवादी कवियों एवं उनकी रचनाओं के नाम लिखिए। नई कविता के दो चार कवियों के नाम लिखिए या फिर नई कविता के किसी एक कवि का नाम लिखिए। नेक्स्ट, धर्मवीर भारती की किसी एक का, काव्य कृति का नाम लिखिए। प्रयोगवादी काव्य धारा के किन्हीं दो कवियों के नाम तथा उनकी एक एक रचना का उल्लेख कीजिए या फिर आंगन के पार द्वार के रचनाकार का नाम लिखिए। प्रयोगवादी काव्य धारा की किन्हीं दो कवियों का नाम उल्लेख कीजिए। नेक्स्ट, कनुप्रिया किसकी रचना है? किसी एक प्रयोगवादी कवि का नाम लिखिए या प्रयोगवादी काव्यधारा के किन्हीं दो कवियों के नाम लिखिए। अब देख सकते हैं आप कि ये क्वेश्चन कितने टाइप से आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है और ये एग्जाम में कई टाइप से आया भी है, तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए इसका आंसर देख लेते हैं हम, ये है इसका आंसर, तो क्लियर हुआ होगा सभी को। अब देखिए रीतिकाल एवं आधुनिक काव्य की प्रमुख धाराएं। कोई भी बच्चा वीडियो को स्किप ना करे, पूरी वीडियो को आराम से देखें, जिससे कि जिन बच्चों के पास मॉडल नहीं है उनको भी काफ़ी हेल्प मिल सकती है। देखिए इसमें रीतिकाल के कवि हैं और उनकी रचनाएं हैं, फिर भारतेंदु युग के कवि हैं और उनकी रचनाएं हैं, मतलब ये काव्य धारा या युग है, इधर कवि का नाम है और उधर रचनाएं हैं। तो इस चार्ट को एक बार ध्यान से देख लें सभी, ये चार्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको सभी बच्चे अच्छे से लर्न करेंगे। अब देखिए प्रमुख काव्य कृतियां और उनके रचनाकार। देखिए इसमें अनामिका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार बोर्ड एग्जाम में आ चुकी है। तो ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा लिखी गई है। अर्धनारीश्वर ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आंगन के पार द्वार ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट उर्वशी, एक पतंग अनंत में, करुणालय, गीत फरोश, चिदम्बरा और जमीन पक रही, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट है द्वापर, जो मैथिली शरण गुप्त द्वारा लिखी गई है, और पंचवटी, पथिक, ठीक है, और पलाशवन, प्रिय प्रवास। प्रिय प्रवास तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो अयोध्या सिंह उपाध्याय ने लिखी है, और प्रेम वाटिका, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इधर देखिए आप, ललित ललाम, लोक, लोकायतन और श्री रामचरित मानस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं ये। भारत भारती है और युगधारा है। और इधर देखिए, हिमकिरीटिनी है, हुंकार भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये थी आपकी कुछ इंपॉर्टेंट कीर्तियाँ। अब देखिए, इसमें आपका गद्य खंड है, जिसमें आपको कुछ चैप्टर्स दिए हैं तो उनसे आपको व्याख्या करने के लिए आ सकती है। तो इसमें देखिए, फ़र्स्ट चैप्टर है आपका मित्रता। तो इसमें ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस चैप्टर की सारी व्याख्याएँ आपको अच्छे तरह से रीड करनी है। देखिए, फ़र्स्ट वाली काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए, इसमें सबसे बेस्ट क्या है, इसको आप रीड करेंगे। संगति का गुप्त भाव हमारे आचरण पर भारी पड़ता है। हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्ति के समान रहते हैं, जिसे जो जिस रूप में चाहे उस रूप में करे, चाहे राक्षस बनावे चाहे देवता। ऐसे लोगों का साथ करना हमारे लिए बुरा है, जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं, क्योंकि हमें उनकी हर एक बात बिना विरोध के मान लेनी पड़ती है। पर ऐसे लोगों का साथ करना बुरा है जो हमारी ही बात को ऊपर रखते हैं, क्योंकि ऐसी दशा में न तो हमारे ऊपर कोई दबाव रहता है और न ही हमारे लिए कोई सहारा रहता है। तो इस पैरा को पढ़ के आपको पता चल रहा है कि ये मित्र के बारे में बताया गया है कि ना तो हमें ऐसा मित्र बनाना चाहिए जो हमारी हर बात को आराम से मान ले, और ना ही ऐसा बनाना चाहिए जो हमारे ऊपर अपनी हर बात को थोप दे। तो इस पैरा से पढ़ के आप पता लगा सकते हैं कि ये मित्रता चैप्टर से है और इसके राइटर हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ठीक है, इसी तरह देखिए इसका सेकंड पैरा है, इसमें भी आप पहचान सकते हैं बहुत आराम से। देखो मित्र वर्ड आ रहा है तो आप समझ सकते हैं कि मित्रता चैप्टर से लिया गया है। इसी तरह देखिए इसका थर्ड पैरा है, इसमें भी देखो ये मित्र वर्ड आ रहा है तो इससे भी आप बहुत आसानी से देख सकते हैं कि किस चैप्टर से लिया गया है और इसके राइटर कौन है। इसी तरह आप देखिए फोर्थ पैरा में ये मित्र वर्ड स्टार्टिंग में ही दिया गया है। इसके बाद देखिए इसका फिफ्थ पैरा, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको भी पढ़ के अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो इसमें भी आपको पता चलेगा कि ये मित्रता से ही रिलेटेड है। अब देखिए इसका जो सिक्स पैरा है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कई बार बोर्ड एग्जाम में देखने के लिए मिला है, तो इस पे हम वेरी मोस्ट लिख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, इसको भी आप अच्छे से रीड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट चैप्टर है ममता, तो इसमें जो फर्स्ट वाला पैरा है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार बोर्ड एग्जाम में देखने के लिए मिला है, आप भी देख सकते हैं, देखो कितनी बार ये एग्जाम में आ चुका है। और इसका ये ये पैरा अश्व, अश्वारोही पास आया, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी कई बार बोर्ड एग्जाम में देखने के लिए मिला है, तो आप इसको भी अच्छे से रीड करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट चैप्टर है भारतीय संस्कृति। इसमें देखिए फर्स्ट वाला काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनमें लर्न करने जैसा कुछ नहीं होता, बस आपको इस पैरा को पढ़ के ये देखना होता है कि कौन से चैप्टर से है और फिर उसके चैप्टर का नेम और राइटर का नेम लिखना होता है, प्रसंग लिखना, संदर्भ लिखना होता है, प्रसंग लिखना होता है और फिर उसकी व्याख्या कर देनी होती है। प्रसंग तो इसमें खैर है नहीं, वो तो काव्यांजलि में होता है। फिर इसकी डायरेक्ट व्याख्या कर देनी होती है अपने शब्दों में कि ये पैरा कह क्या रहा है। ठीक है, अब देखिए इसी में ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हमारी सारी संस्कृति का मूल आधार इसी अहिंसा तत्व पर स्थापित रहा है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए कई बार ये बोर्ड एग्जाम में आ चुकी है। अब देखिए ये वाला है, इस पे तो हम वेरी मोस्ट लिख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए आप भी देख सकते हैं कई बार ये बोर्ड एग्जाम में देखने के लिए मिली है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए नेक्स्ट चैप्टर है आपका अजंता। तो इसका जो फर्स्ट पैरा है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए इस पैरा में क्या है, जिंदगी को मौत के पंजों से मुक्त कर उसे अमर बनाने के लिए आदमी ने पहाड़ काटा है। मतलब इसके बारे में, अजंता के बारे में सब कुछ बताया गया है इस पैरा में, आप देख सकते हैं। अब देखिए ये वाला पैरा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कितना जीवन बरस पड़ा है इन दीवारों पर। देखिए ये आप देख सकते हैं बोर्ड एग्जाम में कितनी बार आया है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको ये भी बहुत अच्छे से रीड करके देखना है। देखिए ये वाला पैरा भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी 2014 में बोर्ड एग्जाम में आया था, तो ये भी आपको बहुत अच्छे से रीड करना है। तो इसी के साथ आपका गद्यखंड कंप्लीट हुआ। अब हम काव्यांजलि की तरफ चलते हैं। देखिए काव्यांजलि में फर्स्ट चैप्टर है सूरदास के पद। तो अगर मैं आपको बता दूं तो सूरदास के सभी पद काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इनमें से कोई सा भी बोर्ड एग्जाम में आ सकता है, इनके आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। देखिए फर्स्ट है चरण कमल बंधो हरिराई, देखिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी तरह सेकंड देखिए, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार बोर्ड एग्जाम में आ चुका है, आप देख सकते हैं। ये वाला भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए एक ये है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सूरदास के जितने भी पद हैं ये सारे ही मोस्टली बोर्ड एग्जाम में देखने के लिए मिलते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए एक और देख लेते हैं ये। अब देखिए नेक्स्ट चैप्टर है गोस्वामी तुलसीदास। इसके जो पद हैं तुलसीदास के वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड हैं, लेकिन बोर्ड एग्जाम में देखने के लिए अक्सर मिल जाते हैं। लेकिन बेस्ट है कि आप सूरदास के पद ज़्यादा पढ़ें। देखिए इसमें ये वाला बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसका संदर्भ, प्रसंग और देखिए व्याख्या आप बहुत आराम से देख सकते हैं।
देखिए ये इसकी बाकी व्याख्या, इसमें काव्य सौंदर्य भी आपको लिखना होता है। अब देखिए ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये वाला इसका। देखिए इसकी, इसका प्रसंग संदर्भ तो एक बार ही लिखा होता है क्योंकि सभी चैप्टर में सेम होगा, मतलब इस चैप्टर की सभी व्याख्या में सेम होगा, तो इसलिए फर्स्ट व्याख्या में जो संदर्भ दे दिया था उसी से आप हेल्प ले सकते हैं। बाकी प्रसंग और व्याख्या और काव्य सौंदर्य सबका अलग अलग होता है। देखिए इसकी व्याख्या और काव्य सौंदर्य दिखा देती हूँ आपको। देखिए अब इधर आ जाइए, ये वाला पद काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है इनका। देखिए इसका प्रसंग भी काफ़ी बड़ा है। इसमें सबसे ज़्यादा अगर हम हार्ड की बात करें तो ये तुलसीदास जी के पद ही हैं जो बहुत ही ज़्यादा हार्ड हैं। देखिए यहाँ पे एंड हो रहा है। देखिए इन्हीं का है वन पथ पर, इसमें ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अब इसमें देखिए ये भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, सुनी सुंदर बैन, तो ये यहाँ पे एंड हो रहा है। अब देखिए रसखान की अगर हम बात करें तो इनके पद भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं सूरदास की तरह ही, तो ये भी अक्सर हमें एग्जाम में देखने के लिए मिलते हैं, बट ये इतने हार्ड नहीं है तुलसीदास जी की तरह। देखिए इसकी व्याख्या और काव्य सौंदर्य है। अब देखिए 18 पद है इनका। देखिए इसकी व्याख्या है और यहाँ पे ये एंड है, काव्य सौंदर्य यहाँ पे एंड हो गया है। अब देखिए नेक्स्ट अगर हम बात करें बिहारी लाल जी की, तो इनके भी पद काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, ये देख सकते हैं आप। इसी तरह देखिए सोह तोड़े पीठ पटू शाम सलोने गात मनो नीलमली शैल पर आतपो परियो प्रभात। देखिए अगर मैं बात करूं तो ये आपके एक अलंकार का उदाहरण भी बन सकता है। इसी तरह देखिए ये वाला काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसका प्रसंग व्याख्या और हम अब काव्य सौंदर्य देखेंगे। देखो यहाँ पे ये एंड है। अब देखिए वो इनके भक्ति के दोहे थे, अब ये नीति के पद हैं इनके। देखिए इसमें ये वाला काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये वाला बुरो बुराई जो होता है जी, ये वाला काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब नेक्स्ट आते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। चींटी जो सुमित्रा नंदन पंत द्वारा लिखा गया है, तो ये फर्स्ट पैरा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में आ जाता है। ये 2012 में आया है। इसके बाद देखेंगे हम महादेवी वर्मा के, तो महादेवी वर्मा का देखिए ये वाला काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, टूटी है तो तेरी कब समाधि, ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं हम और काव्य सौंदर्य भी देख लेते हैं। अब नेक्स्ट है राम नरेश त्रिपाठी, स्वदेश प्रेम।
अतुल ने जिनके प्रताप का तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, इसका हम संदर्भ देख लेते हैं। देखिए, ये प्रसंग ये रहा और इसकी व्याख्या और काव्य सौंदर्य यहाँ पे एंड है। अब देखिए, इसका नेक्स्ट पद है। सागर निज छाती पर जिनके अगणित अर्णव ठोर पोत उठाकर। तो देखिए, इसका ये प्रसंग, व्याख्या और काव्य सौंदर्य है तो ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब इनका काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो पद है वो ये है, निर्भय स्वागत करो मृत्यु का। तो ये देखिए, इसका काव्य सौंदर्य यहाँ है। इसी तरह फोर्टी नंबर पे है, सच्चा प्रेमी वही है जिसकी तृप्ति आत्म बलि पर हो निर्भर। तो ये मैं पूरा नहीं रीड कर रही हूँ, देखिए ये कई बार बोर्ड एग्जाम में आ चुका है तो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो देख सकते हैं आप। तो इसका प्रसंग देखिए, व्याख्या और काव्य सौंदर्य। नेक्स्ट अगर हम बात करें माखनलाल चतुर्वेदी की, तो इन्होंने लिखा है पुष्प की अभिलाषा, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देख लेते हैं हम इसका संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और काव्य सौंदर्य। तो क्लियर हुआ सभी को। इससे आगे आपका चैप्टर है सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखा है झांसी की रानी, और बहुत सारे चैप्टर हैं आगे देखिए आपके, जैसे मैथिली शरण गुप्त का है। तो इन सभी को हम ड्रॉप कर देंगे, इनमें कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। वैसे एक बार आप रीड कर सकते हैं, पर ज़्यादा रटने की इनको ज़रूरत नहीं है। अब देखिए हम बात करते हैं जीवन परिचय की। तो देखें तो देखेंगे हम गद्य लेखकों के जीवन परिचय। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में देखने के लिए मिलता है। जयशंकर प्रसाद की भी जीवनी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इधर डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय, और नेक्स्ट है बिहारी लाल, और इधर देखिए सूरदास, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इधर देखिए गोस्वामी तुलसीदास और सुमित्रा नंदन पंत। तो ये जीवनी जितनी भी मैंने आपको बताई है, आप इन्हें अच्छे से रीड कर लेंगे, लर्न कर लेंगे। अब हम चलते हैं संस्कृत की तरफ। देखिए संस्कृत में एक बहुत अच्छी चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, ये फर्स्ट चैप्टर है वाराणसी। तो ये जो है ना, ये गद्य से रिलेटेड है, ये इसमें श्लोक जैसा कुछ नहीं है। और आपको जो संस्कृत में अनुवाद करने के लिए आता है, देखिए कुछ इस टाइप से आता है। देखिए इनमें से आपको किसी एक का अनुवाद करना होगा, या तो इस गद्य वाले पार्ट का आप अनुवाद करेंगे या फिर इस श्लोक वाले पार्ट का अनुवाद करेंगे। तो ये अथवा में आता है आपके लिए, तो बेस्ट है या तो आप जितने भी आपके गद्य वाले चैप्टर हैं उनको अच्छे से रीड कर लें, या फिर जितने भी आपके श्लोक वाले चैप्टर हैं उनको अच्छे से रीड कर लें, बट कंप्लीट चैप्टर रीड करना होगा आपको। तो इनमें से जो भी आपको आता होगा वो आप आसानी से कर सकते हैं। तो इसमें बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है आपके लिए।
तो देखिए, अगर आप गद वाला चैप्टर रीड करना चाहते हैं तो वाराणसी चैप्टर की सारी व्याख्या, सारे अनुवाद सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। देखिए सेकंड वाला भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थर्ड देखिए, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी तरह फोर्थ देखिए, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको संदर्भ और इसकी व्याख्या, अनुवाद करना है आपको, ठीक है। ये देखिए वीर वीरेण पूज्यते, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें जो ये श्लोक हैं, या तो आपको श्लोक आ सकता है या फिर आपको इस तरह से गद्य पार्ट आ सकता है, तो कोई सा भी आपको एक करना होता है। तो आप देखें आपको क्या लर्न करना है, श्लोक बेस या फिर गद्य बेस, आपको क्या करना है देख सकते हैं आप। इन सभी की हिंदी अनुवाद देखिए इधर है, मैं आपको दिखा देती हूँ। अब देखिए नेक्स्ट चैप्टर है देशभक्त चंद्रशेखर, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए भारतीय संस्कृति, ये गद्य बेस है, तो इसमें आप देख सकते हैं ये फर्स्ट वाला काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सेकंड वाला भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए नेक्स्ट है जीवन सूत्राणी, तो इसमें सारे श्लोक हैं। अगर आप चाहें तो श्लोक पढ़ें, चाहे आप गद्य का पढ़ें, तो जो सा आप पढ़ें आपके लिए बेस्ट रहेगा वही, लेकिन उसे कंप्लीट पोर्शन पढ़ें। ऐसा नहीं है नहीं कि आपने एक श्लोक पढ़ लिया और एक गद्य का पढ़ लिया। अब देखिए ये श्लोक हैं जो आपको एग्जाम में टू मार्क्स में आने वाला है, तो देखिए आप कोई भी एक श्लोक इनमें से याद कर सकते हैं, बट श्लोक जो आप लिखेंगे वो ऐसा ना हो जो उस क्वेश्चन पेपर में आया हो। तो कम से कम आप दो या तीन श्लोक लर्न करेंगे, जिससे कि अगर आप एक श्लोक लर्न करेंगे और वही एग्जाम पेपर में आ गया अर्थ लिखने के लिए, तो फिर आपके पास तो कुछ नहीं बचेगा, तो उसे थोड़ा ध्यान से देखना, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन आंसर्स की अगर हम बात करें तो वाराणसी चैप्टर के क्वेश्चन आंसर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें सेकंड वाला क्वेश्चन, वाराणसी नगरी कस्या नदा कूले स्थिता, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए इधर आगे आ जाइए, ये वाला क्वेश्चन वाराणसी कस्य भाषाएं केंद्रम अस्ति, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इधर देखिए सेवन क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इधर ये नाइन क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए कुत्र मरणम मंगलम भक्ति, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए नेक्स्ट चैप्टर है वीर वीरेण पूज्यते, इस चैप्टर से देखिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं कितनी बार बोर्ड एग्जाम में आ चुका है। और ये सेकंड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पुरु राजा के आसीत, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और नेक्स्ट है पुरु राजे कैन स युद्धम अकरोत, तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं।
भारतम एकम राष्ट्रम इति विरुद्धम कस्य उक्ति, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इधर गीता या कह संदेश, गीता का संदेश बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट चैप्टर की अगर हम बात करें देशभक्त है चंद्रशेखर है, तो इसमें फोर्थ क्वेश्चन वेरी मोस्ट है और इधर ये थर्टीन क्वेश्चन वेरी मोस्ट है। नेक्स्ट चैप्टर है भारतीय संस्कृति, इसमें सेकंड क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कई टाइप से आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है। देखिए अथवा में ये इस टाइप से भी आ सकता है और इस टाइप से भी आ सकता है। ये फिफ्थ क्वेश्चन भी टू टाइप से आपको एग्जाम में देखने के लिए मिल सकता है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इधर हम बात करें तो देखिए ये दोनों क्वेश्चन और ये इधर फोर्टीन क्वेश्चन, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम काव्य सौंदर्य के तत्व की बात करें, ये व्याकरण से है, तो देखिए सबसे पहले अगर हम रस की बात करें तो हास्य रस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये अक्सर एग्जाम में देखने के लिए मिलता है। तो हास्य रस की डेफिनेशन आप लर्न करेंगे, इसके स्थायी भाव हर चीज़ लर्न करेंगे और इसका देखिए एग्जाम्पल। जरूरी नहीं है कि आप फोर लाइन का ही एग्जाम्पल लर्न करें, आप दो लाइन का एग्जाम्पल भी लर्न कर सकते हैं, ठीक है। और इसका स्पष्टीकरण भी आपको करना है। इसी में देखा जाए तो करुण रस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये दोनों रस आपको छोड़ने नहीं है, दोनों ही अच्छे से लर्न करने हैं। देखिए करुण रस में भी आप ऐसा ही करेंगे, जरूरी नहीं है कि आप पूरा एग्जाम्पल लर्न करें, आप फोर लाइन का एग्जाम्पल लर्न कर सकते हैं। बाकी आपको कुछ भी टच नहीं करना है। कभी-कभी एग्जाम में ऐसा आ जाता है, देखिए जैसे ये इसमें आ गया है और इसमें पूछा गया है कि कौन सा रस है वो लिखिए, तो उसको आपको टच नहीं करना है, बस आपको इन दोनों रस को याद कर लेना है, करुण रस और हास्य रस, और दोनों में से कोई एक तो हंड्रेड परसेंट बोर्ड एग्जाम में आने वाला ही है, क्योंकि इनके अलावा कोई रस है भी नहीं आपकी बुक में। अब देखिए अगर हम अलंकार की बात करें तो आपके सिलेबस में तीन अलंकार हैं, एक तो उपमा और रूपक और उत्प्रेक्षा। तो आप तीनों अलंकारों को ही अच्छे से रीड कर लें। देखिए मैंने बताया था ना कि एग्जाम्पल बन सकता है, सो तोड़े पीठ पटु श्याम सलोने गात मनो नीलमणि शैल पर आतपो परो प्रभात। तो ये उत्प्रेक्षा अलंकार का एग्जाम्पल बना है, मैंने वहां से बताया था आपको। तो ये तीनों अलंकार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तीनों को आप अच्छे से पढ़ लेंगे। अब अगर हम छंद की बात करें तो देखिए सोरठा और रोला दोनों छंद आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, पर सोरठा, सोरठा वेरी मोस्ट है आपके लिए। रोला भी आपको छोड़ना नहीं है, इसको भी अच्छे से रीड करना है, ठीक है। इनके एग्जाम्पल काफ़ी हार्ड होते हैं और इनकी मात्रा पे ध्यान देना है आपको बहुत ज़्यादा।
अब अगर हम बात करें व्याकरण शब्द रचना की तो सबसे पहले हम उपसर्ग के बारे में बात करेंगे। उपसर्ग जो होते हैं वो शब्द के आगे लगाए जाते हैं और उनको शब्द के आगे लगाने से पूरे शब्द का अर्थ बदल जाता है। देखिए, जैसे मैं अप की बात करूं तो मान शब्द के आगे लगा है अप, तो हो जाएगा अपमान, ठीक है। तो इस टाइप से देखिए अप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, परी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सह, ठीक है। ये थे संस्कृत के उपसर्ग। और अगर मैं हिंदी के उपसर्ग की बात करूं तो देखिए अनु, अप, अभि, प्र, उप, सह, ए, सु, अन, अधि, परि, निर, कु, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम प्रत्यय की बात करें तो देखिए प्रत्यय शब्द के पीछे लगाए जाते हैं और इन्हें शब्द के पीछे लगाने से इनके अर्थ बदल जाते हैं। जैसे कि आई, तो देखिए भला के पीछे लगा, भल के पीछे लगा दिया आई तो भलाई हो गया। इसी तरह देखिए पन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बोर्ड एग्जाम में कई बार आ चुका है। इसी तरह देखिए वट, वान, हट, ता, त्वे, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए इधर ये वाह है, बोर्ड एग्जाम में कई बार आ चुका है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम अगर नेक्स्ट टॉपिक की बात करें समास की, तो देखिए द्वंद्व समास में आपके नर नारी, राजा रानी, आचार विचार, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। द्विगु समास में चौराहा, त्रिकोण, त्रिशूल, त्रिभुवन, ठीक है, सप्तशती, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए निम्नलिखित में से किन्हीं दो पदों में समास विग्रह, समास नाम लिखिए। इनका समास विग्रह करना है और समास का नाम भी बताना है। तो देखिए इस टेबल में ये है आना जाना, तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आना जाना। इसका समास विग्रह है आना और जाना और समास का नाम है द्वंद्व समास। अब इधर देखिए आप, जल थल, देश विदेश, जीवन मरण, दिन रात, नदी नाले, पाप पुण्य, ठीक है, त्रिफला, पंचवटी, सम, चौमासा, सब साथ ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब अगर हम बात करें तत्सम तद्भव की, तो देखिए सरवन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नेह, कान, दही, निर्गुण, आँसू, नया, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी तरह देखिए इधर कुम्हार, अनजान, भगत, अंगूठा, मीत, आंख, ठीक है, जेठ। इधर देखिए हाथ, अमावस, माथा, नारियल, कोहार और देखिए बहन, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब इधर देखिए खंबा, पतोहू, चना। अब नेक्स्ट टॉपिक की अगर हम बात करें तो पर्यायवाची शब्द है। पर्यायवाची शब्द में सबसे पहले अतिथि है। देखिए 2014 और 2018 में बोर्ड एग्जाम में आ चुका है। आंख है, आग, आकाश, इधर चंद्रमा, जल, तालाब है, पत्थर है, पृथ्वी है, बादल है आपके, और इधर कमल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और गंगा। रात भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सूर्य, स्वर्ण, सिंह, समुद्र। अब अगर हम बात करें संस्कृत व्याकरण की तो इसमें आपको संधि आएगी। संधि में देखिए इत्यादि, अत्याचार, प्रति एकम, गुरुवादेश, पित्रादेश, लाकृति। इधर देखिए यदि प्लस अपि, देवी प्लस आज्ञा, सुधि प्लस उपास्य, इति प्लस उक्त्वा, सु प्लस आगतम, लृ प्लस आकृति, मनु प्लस अंतर, मधु प्लस अरि, अति प्लस आचार, अभि प्लस उदय, प्रति प्लस एक, प्रति प्लस प्रति प्रतियुक्तम। अब देखिए इधर नेक्स्ट है शब्द रूप। शब्द रूप की अगर मैं बात करूं तो आपको फल के याद कर लेने हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, और मति के याद कर लेने हैं। देखिए आप देख सकते हैं मति के और फल के आपको शब्द रूप याद करने हैं। अब अगर मैं धातु रूप की बात करूं आपसे तो धातु रूप आपको पट के याद करने हैं। पट के आपको लट लकार में यानी वर्तमान काल, भविष्य काल, भूतकाल और आज्ञा, इनमें और चाहिए अर्थ में ये सारे आपको पट के याद कर लेने हैं। पट के काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं।
देखिए, अगर मैं संस्कृत के अनुवादों की बात करूँ तो ये सेकंड वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इधर ये इंपॉर्टेंट है नाइन। अब देखिए इधर नाइनटीन हमें विद्यालय जाना चाहिए, हमें देशभक्त होना चाहिए, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इधर ये देखिए, दान से कीर्ति बढ़ती है, देशभक्त निर्भीक होते हैं। अब इधर देखिए, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन सभी को आप रीड करके देख सकते हैं क्योंकि ये 2018 में आए हैं। अब अगर हम बात करें निबंध रचना की तो देखिए जो भी करंट में चल रहा है उसके ऊपर आप निबंध लिख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए कोरोना एक वैश्विक चुनौती, इसके ऊपर निबंध आ सकता है। उसके बाद देखिए नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है स्वच्छ भारत अभियान, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है भ्रष्टाचार की समस्या, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए जनसंख्या विस्फोट कारण और निवारण, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इधर प्रदूषण की समस्या। नेक्स्ट है वृक्षारोपण का महत्व, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं खंड काव्य। तो देखिए खंड काव्य हमें अपना पठित खंड काव्य, तो हमारा खंड काव्य है मेवाड़ मुकुट, तो हमें मेवाड़ मुकुट के क्वेश्चन आंसर्स देखने हैं। तो देखिए ये रहा मेवाड़ मुकुट, इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है प्रथम सर्ग, द्वितीय सर्ग, तृतीय सर्ग और चतुर्थ सर्ग, पंचम सर्ग, षष्ठ सर्ग और सप्तम सर्ग, इसके सातों सर्ग हैं। और अब इसके बाद हैं चरित्र चित्रण। देखिए ये सारे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आपको अपना खंड काव्य अच्छे से रीड करना है। इसमें महाराणा प्रताप का चरित्र चित्रण बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। अब या तो आप सातों सर्ग याद करेंगे या फिर जितने भी आपके चरित्र चित्रण हैं आप उनको लर्न करेंगे, क्योंकि सर्ग और चरित्र चित्रण हमेशा अथवा में आते हैं। तो इसी के साथ आपका सिलेबस कंप्लीट होता है। अब मैं एक बार आपको मॉडल पेपर दिखा देती हूँ किस बेस पे आपको पेपर आ सकता है। तो देखिए इस टाइप का आपको क्वेश्चन पेपर देखने के लिए मिल सकता है। इस सीरीज में आपको क्वेश्चन आंसर मिलेंगे। क्लियर हुआ सभी को? तो ये थे हमारे कुछ हिंदी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हमारी ऐसी ही वीडियोस के लिए आज ही हमारे चैनल YASHODA ACADEMY को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। Thank you.
Legendary. Where are you?